हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। स्वागत है आपका मेरे चैनल amjad kitchen में। दोस्तों, आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ kashmiri pulao. तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो बेल आइकन को भी ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है पैन। पैन में हम ऐड कर देंगे एक चम्मच घी। घी को हम मेल्ट होने देंगे। इसके बाद हम इसमें dry fruits को फ्राई कर लेंगे। तो मैंने यहाँ काजू और बादाम लिया है। काजू और बादाम को मैंने बीच में से दो हिस्से कर लिया था। इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक के अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जैसे ही हल्के हल्के गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे तब हम इसे निकाल लेंगे। देखिए हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे। अब इसी घी में हम किशमिश को भी फ्राई कर लेंगे। किशमिश जल्दी से फ्राई हो जाता है, इसलिए हम किशमिश को बाद में फ्राई कर रहे हैं। देखिए किशमिश भी अच्छे से फ्राई हो चुका है। इसे भी हम अब निकाल लेंगे। इसके बाद हम यहाँ पे लिए है कुकर। कुकर में हम ऐड कर देंगे दो चम्मच घी। तो आप तो जानते होंगे कि kashmiri pulao बना रहे हैं तो उसमें घी में ही माशाल्लाह बहुत बढ़िया बनता है, इसलिए घी में ही उसे बनाइएगा। और इसमें अब हम ऐड कर देंगे कुछ खड़ा मसाला। तो यहाँ एक टीस्पून लिए है सौंफ, एक टीस्पून साजीरा, थोड़ी सी जावित्री, दो हरी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची और स्टार फूल और दो तेज़पत्ता। अब इसे हम पहले भून लेंगे बीस से तीस सेकंड के लिए। अच्छे से भून गया है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे भी अब हम भून लेंगे। इसके बाद हम अब इसमें ऐड कर देंगे दही। तो यहाँ मैंने एक बड़ा चम्मच दही लिया है, इसे अच्छे से मैंने फेंट लिया था। अब यहाँ पे एकदम हम लो फ्लेम करके दही को इसमें मसाले में अच्छे से मिला देंगे। अब हम ऐड कर देंगे चावल। तो यहाँ मैंने एक कप चावल लिया था, जो आधा घंटा पहले ही भिगो के रख दिया था। ये बासमती चावल है, लंबा वाला, जिससे हम बिरयानी बनाते हैं। पहले हम चावल को भी मीडियम फ्लेम पे हम इसे अच्छे से भून लेंगे।
देखिए चावल अच्छे से भून चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे कलर फूड। तो यहाँ मैंने कच्चा दूध लिया था, उसी में कलर फूड मिला दिया था और थोड़ा सा केवड़ा वाटर दो चार बूंद और गुलाब जल भी। इसे हम पहले अच्छे से मिला देंगे, सबको मिक्स कर देंगे। इसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे नमक। तो मैं यहाँ पे अपने स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दे रहा हूँ। अब बहुत से लोग kashmiri pulao में चीनी का भी इस्तेमाल करते हैं, यानी ची, चीनी को भी ऐड करते हैं, लेकिन मेरे को इसमें चीनी पसंद नहीं है क्योंकि मैं सब्ज़ी के साथ में खाऊंगा, इसीलिए मैं चीनी ऐड नहीं कर रहा हूँ। और dry fruits है और थोड़ा सा fruits है तो उससे ही kashmiri pulao हल्का मीठा हो जाता है। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक कप पानी चावल लिया था, तो उसी के हिसाब से मैं यहाँ पे डेढ़ कप पानी ऐड कर दे रहा हूँ। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगा घी। यहाँ मैं एक चम्मच घी भी ऐड कर दे रहा हूँ। इसके बाद मैं इसे ढक्कन लगा के एक सीटी होने तक के पका लूँगा। तो मैं इसे मीडियम फ्लेम पे पकाऊँगा। देखिए एक सीटी हो चुका है। मैं गैस कर दूँगा यहाँ पे ऑफ और थोड़ी देर के लिए इसे ऐसे ही रहने दूँगा। तो देखिए मैंने इसे पाँच से सात मिनट इसे ऐसे ही रहने दिया था। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगा फ्राई किए हुए dry fruits, थोड़े से जेली। और यहाँ मैंने प्याज को पहले से ही फ्राई करके रखा था, तो वो भी मैं इसमें ऐड कर दूँगा। उसके बाद मैं इसमें fruits में सिर्फ अंगूर ऐड कर रहा हूँ। आप अपने पसंद के हिसाब से जो भी आपको fruits पसंद है, जैसे पाइनएप्पल और सेब, वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। मैं इसे पहले अच्छे से मिक्स कर दूँगा, पूरा पूरी तरह से इसे मिला दूँगा। तो लीजिए बनकर तैयार हो चुका है एकदम मज़ेदार दानेदार खिला खिला kashmiri pulao. तो दोस्तों आप इसे कोई भी सब्ज़ी के साथ में सर्व कर सकते हैं, कोई भी सब्ज़ी के साथ में खा सकते हैं। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। और हाँ दोस्तों, शेयर भी कर दीजिएगा अपने दोस्तों में, फैमिली में, और बगल वाली घंटी को दबाकर ऑल पर भी टच कर दीजिएगा। तो आइए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।